हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक केड़कर है मैं एक मनोविकार सेक्स रोग सम्मोहन व्यस्यन मुक्ति तग्य हूं मैं आज बताने वाला हूं आपको बुरा पेकी यारदाश की बिमारी क्याने कि यारदाश जो है मतलब बुढ़ियसरे और यारदाश का कम होना यह बड़ा खतर्नाग होऔगा है मतलब है कि हमकों चलाने वाले बुढ़्धिये और यारदाहस है अब वह कम होगे तो जिंदकी वसी चलेगी होता क्या है कि कुछ लिगों को जैसी जैसी उमर बढ़ते जाती है वैसे वैसी यारदाश कम कम होते जाती है तो उसमें क्या हुदा है कि मतलब चीजे कहां रखिये याद ने रहना चाबी कहां रखिये वो याद ने रहना फिर कभी कपड़े उल्टे पहन लेना कभी बाथरूम से बिना कपड़े पहनते भी बहार आ जाना या फिर रस्ता भूल जाना गर के घर में ही रस्ता भूल जाना मतलब कोई कमर में जाना कि वहां टौइलेट है टौइलेट में जाना कि वहां कोई कमरा है फिर लोगों के नाम नहीं याद रहना जैसे बिमारी बढ़ते जाती है ज्यादा जाना बढ़ते जाती है वैसे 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 लोगों को अपन तो यह उसको चुपाने के कोशिश करते हैं, मतलब चीजे टापटी पर रखना, एक्जिस्टन्स में रखना, लिखके रखना, ऐसा करते लोग है, और चुपा थे कि मेरे को ऐसा कुछ हो गया, और उनको अपने पकड़ लिया कि आपको याद ने रह रहा है, तो वो घुसा कर पूरी बिमारी जो है यादने रहने की, तो वो 65 साल के उपर कम से कम 5 से 10 टका लोगों को यह बिमारी थे थे, 5 से 10 टका लोगों को यह बिमारी होती है, 65 साल के उपर, और 85 उमर के उपर, 20 से 40 टका लोगों को यह यारदाश की बिमारी हो सकती है, पूरी जो बिमारी है, या 40-60% लोगों को Alzheimer's disease नाम की बिमारी होती है, उसको बहुते Alzheimer's dementia, और फिर 20-30% लोग ऐसे हैं उसमें के, जिनको ये यारदाश की बिमारी भुलक कर पना है, उसमें से 20-30% लोग ऐसे हैं कि जिनको खुन की जो नलियां रहती है, वेसल, ब्लेड वेसल, तो उसमें से खुन भेज को पुरा नहीं जाना, कम जाना, उसको बहुत है, वेस्कुलर डेमेंशिया उससे होती है, और बागी भी बहुत कारण है, बुलक कर पनाने के जैसे, हेडिल जो ये होगे, दिमाग को एक्सिडेंट हो गया, दिमाग को मार बढ़ गया, दिमाग हिल गया पुरा, फिर क्या होता है, डिप्रेशन जब होता है लोगों को, मतलब निराश, निराशा बाद, या निराश की बिमारी, हताश की बिमारी, हताश होना, उसमें क्या होता है, कि निराश शाकी जिनको बिमारी है, डिप्रेशन की, तो उनको यारदाश नहीं रहती, हमको एड़ लगता है पूरे डिमेंशिया में जितने भी डिमेंशिया मतले भुलकर पना की जितने भी कारण है जितने भी बिमारें उसमें से 10-15 प्रतिश्यत लोग अच्छे हो सकते हैं यदी बराबर समय पर दवाई हमने दिया तो जाने दो दो हमर का ठकाद है तो फॉर इलाज किया जाता दबय कुष्बा देने की जरुर जाते हैं जीयरे जीरे थीरे इनको वीर्य यहां अलग अलग चड़ जाती है कि यह खुद का केर नहीं करते हैं घर में उनको रखना मुश्किल हो जागा है कभी-कभी रात हुआ रात हो गई तो उनको को समझ में नहाता है वह ऐसा बेख जैसे हो जाते हैं अल्टर संसुरिम जैसा उसको बोलते हैं कि उनको समझ तैने को सोते हैं तब कम्रे में लाएट होना जरू हो यह आक अल्जामस दिमेंशा के बारे में भी वो दवाईया गुलियां उनको देते है कोई टॉनिक से मिल्टी विटामिन से वो उनको देते है उनसे बाचीत करना और उनको कॉंसिलिंग करना के साथ में बैठना उनको निज़स पर पढ़ने देना टीवी के सामने बिठाना रेडियो सुनाना वो ओनको रोज कि आसमें एक्टिव रखना और जितने ऐं प्रक्रें दिखाए दी कम हो सकती है रैक्टिव रखने चasia हो जाता है और होता कहीं है कि अंपने में सुना हो नेElैना और उनका इलाज करना वो जरूरी है हो सकता है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ आपके आजु बाजु में आसपास कैसे कहीं लोग होंगे जिनको ही मिमारी होंगी उनको ये जरूरी वीडियो शेर करो आपको सब्सक्राइब करो जारा जारा लोगों का आप वाटसेप पर शेर करो फेस्बूक के उपर शेर करो इसकी लिंक ताकि जारा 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 लोगों को इसका फायदा होंगा और लोग इसमें अच्छे भी हो सकते है So thank you very much